Hi everyone welcome back to my channel I am so sorry यार, मैं काफ़ी दिनों से आप लोगों के लिए वीडियो नहीं ला पाया। ड्यू टू सम प्रॉब्लम्स थोड़ी सी तबीयत ख़राब थी तो इसलिए मैं वीडियो शूट ही नहीं कर पाया था तो मैं लाता ही कहाँ से। बट ठीक है I will try my best कि अब जल्दी से हम पहले की तरह कंटिन्यू करें कंटेंट को, और जल्दी से जल्दी मैं आपके लिए बहुत अच्छी वीडियोस ला सकूँ रिलेटेड टू अल्ट्रॉस तो यार आज का टॉपिक ये है कि हमारी कार जैसे कि Altroz DCA है सो DCA में एक्जेड मॉडल है ये एक्जेड ए तो इसमें क्या बेस्ट फीचर्स हैं? तो चलो मैं आपको जल्दी से ब्रीफ कर देता हूँ, ना कि बहुत लंबी वीडियो करे। तो मैं आपको सबसे पहले एक्सटीरियर्स में बता देता हूँ क्या इसमें सारी चीज़ें। और अच्छा कंपैरिजन कौन सी कार से है? आई ट्वेंटी एंड बलेनो क्योंकि इस सेगमेंट में सिर्फ़ यही Cars आती हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ क्या बेस्ट फीचर्स हैं जो कि इस रेट में आपको मिल सकते हैं। मुझे साढ़े दस लाख की पड़ी थी और इसमें जो ट्रांसमिशन आता है that is D C T six speed D C T transmission तो यार, बाहर से अगर आप देखोगे ना तो चलो सबसे पहले चाबी देखते हैं। तो ये आपको ऐसी एक चाबी मिलेगी और एक इसके साथ मुझे एक वेरेबल बैंड भी मिला था। वो सॉरी अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है, मैं आपको नेक्स्ट टाइम किसी वीडियो में दिखा दूँगा। तो यार, अगर आप कार को देखो, मैं आपको साथ के साथ दिखाता हूँ। तो अगर आप कार का ऊपर वाला बटन दबाते हो लॉक तो कार लॉक हो जाएगी और मिरर्स भी इसके साथ ऑटो फोल्ड होंगे। जब आप अनलॉक करोगे तो इसके साथ इसके मिरर्स भी ऑटो ओपन हो जाएँगे। तो ये ये फीचर है इसमें। बाकी ये इसमें एक बूट रिलीज़ का बटन है। आप बिना यूज़ करे कुछ भी, आप सीधा बूट भी ओपन कर सकते हो। देन ये एक लाइट्स का ऑप्शन है। अगर आप ये एक बटन दबाते हो तो आप देखो जैसे मैंने ये दबाए, कार के हेडलैम्प्स ऑन हो गए। तो आप कहीं भी पार्किंग स्पेस में हो और आपको लगता है कहीं भी कि आपकी कार कहाँ खड़ी है तो एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, आप अपनी कार को कहीं भी ढूंढ सकते हो। तो नॉर्मली जो Cars में आते हैं, वो आते हैं आपके फॉलो मी हेडलैम्प्स जो कि एक छोटा सा बल्ब लगा देते हैं। बट इस कार में इसके जो मेन प्रोजेक्टर्स हैं, वही ऑन हो जाते हैं। तो आप देखोगे ये प्रोजेक्टर्स ही ऑन हो गए हैं। तो ये एक बहुत अच्छा फीचर है। देन साढ़े दस लाख रुपए में ही आपको कॉर्नरिंग लैम्प्स भी मिलते हैं। तो ये जो इसके फॉग लैम्प्स हैं that will work as an cornering lamps as well तो इसमें कॉर्नरिंग लैम्प्स का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। आप जिस भी तरीके तरफ़ से स्टेयरिंग को घुमाओगे, जिस भी तरफ़ आप स्टेयरिंग करोगे तो उस तरफ़ के लैम्प्स ऑटोमेटिकली जल जाएँगे। तो ये बहुत अच्छा फीचर है इस कार में। देन इतने पैसों में आपको, चलो, वो फीचर्स मैं आपको अंदर दिखाऊँगा। देन गाड़ी के लुक्स अनमैचेबल हैं यार। इससे ज़्यादा प्रोपोर्शनेट कार इस कैटेगरी में है ही नहीं। देन आपको जो व्हील साइज़ भी मिलेगा दैट इज़ एलॉय व्हील्स हैं ये सिक्सटीन इंचेस के, और इनका जो टायर सेक्शन है that is one eighty five by sixty बहुत अच्छी ग्रिप आपको हाईवे पे भी प्रोवाइड करेंगे देन उसके बाद बैक साइड में आपको रियर वाइपर भी मिल जाएगा डिफॉगर भी मिल जाएगा एंड देन आपको वॉशर भी मिल जाएगा। आप देख सकते हैं छोटा सा ये वॉशर है इसमें। और रियर लुक्स भी काफ़ी अच्छे हैं कार के, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। एंड बैक साइड में आपको कैमरा भी मिल जाएगा, ये कैमरा है और दो पार्किंग सेंसर्स। और देखो आप डीसीए की बैचिंग देख सकते हो, this is dual clutch transmission.
तो चलो यार, आपको कार के अंदर की फीचर्स में दिखाता हूँ कुछ। सो, बाहर ही आपको ये आपको रिक्वेस्ट सेंसर भी मिल जाएगा। तो ये कीलेस एंट्री के साथ आती है। सो, मैं आपको मेन मेन फीचर्स दिखा रहा हूँ। बेस्ट फीचर्स क्या हैं? सो, साढ़े दस लाख रुपए में ही आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन मिलता है। ठीक है? स्टेयरिंग पे लेदर रैप मिलता है जो कि कंपनी से ही हमें मिलता है शोरूम से। देन अच्छा ये ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल और ये सब मैं आपको नहीं दिखाऊँगा क्योंकि ये बहुत नॉर्मल फीचर्स हैं। मैं आपको इस कार के बेस्ट फीचर्स बता रहा हूँ साढ़े दस लाख रुपए में जो आपको मिलने वाले हैं। देन
मनदीप यादव।
सो, उसके बाद अब जो आप देख सकेंगे इसका जो ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। सो, ये एक डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मिलता है इसमें और बहुत सारी इसमें इंफॉर्मेशन आपको मिलती हैं। देखो ये जैसे अभी ट्रिप ए सेट है देन उसके बाद ये ट्रिप टू बी का भी आपको ऑप्शन मिलेगा। Then power and torque figures आप यहाँ पे अपनी चेक कर सकते हो, आप जैसे जैसे एक्सेलरेट करोगे। एंड उसके बाद ये कुछ सेटिंग्स के ऑप्शन है तो ये सारे ऑप्शंस आपको इसमें मिल जाएँगे। देखो आप ऐसे ऐसे आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो अच्छा सारे जो इसके कंट्रोल्स हैं वो आपको क्रूज कंट्रोल के स्विचेस भी यहीं मिलेंगे और डिस्प्ले को सेट करने के स्विचेस भी यहीं मिलेंगे। तो आपको ये वाला हिस्सा नहीं, ऐसे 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 नहीं करना जस्ट लाइक अदर कार्स तो ये एक अच्छा यार इसमें ऑप्शन है। एंड उसके बाद आपको डिस्टेंस टू एम्प्टी भी अलग से मिलेगा। देन आपको इंस्टेंट फ्यूल इकोनॉमी भी इसमें मिल जाएगी और दैट्स इट तो ये मीटर में आपको सारी चीज़ें मिलेंगी। And best in the segment मैं आपको दिखाने वाला हूँ जो चीज़ है अभी तक। ये gear box DCT gear box साढ़े दस लाख रुपए में विद ऑल these features कोई कार नहीं देती है, कोई भी नहीं देती है। आप चेक कर लो सेगमेंट में, अगर आप कोई भी ब्रांड पे जाओगे तो जो बलेनो है वो एएमटी के साथ आती है। एंड जो आपकी आई ट्वेंटी है naturally aspirated that comes with CVT और वो बहुत एक्सपेंसिव है, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। देन उसके बाद मैं आपको म्यूज़िक सिस्टम के इसके कुछ अच्छे फीचर्स दिखाता हूँ। सो ये best in segment music system है। इसके जैसा म्यूज़िक सिस्टम कोई भी नहीं है सेगमेंट में, आप ट्राई कर सकते हो इसके आउटपुट को देख के भी। देन मैं आपको कुछ एक अच्छे फीचर्स इस कार के दिखाता हूँ। तो अच्छा ये आपको दिखाता है फ्रंट में जैसे आप खोले रखोगे तो आपकी ट्रैप देन आप कैसे कार एफिशिएंसी क्या आ रही है, आपकी ड्राइविंग पैटर्न और सेफ्टी आप कितनी मेंटेन रख रहे हो। तो मेरी ओवरऑल 4.6 आ रही है। थोड़ा सा मैं कार के साथ मजे लेता हूँ, इसलिए सेफ्टी पे थोड़ा सा ये कर रहा है क्योंकि मैं 120 140 भी कर लेता हूँ अपनी कार को ट्राई। अच्छा तो ये सारे आपको फीचर्स मिलेंगे। एक इसमें बहुत अच्छा फीचर है जो आई थिंक काफ़ी सारी कार्स में आपको नहीं मिलेगा, that is, let me check, ये थीम्स का ऑप्शन। तो ये जब आप थीम्स पे जाओगे ना यार, देन आपके ये जो कलर्स हैं, अभी देख रहे हो आप ये ब्लू है, अगर आप इसे सेलेक्ट करोगे वन सेकेंड यार। So I don't know why it is not changing one second okay
देखो मम्मी चाबी रख दो।
okay yes sorry अच्छा तो यहाँ से आप लाइट भी सेट कर सकते हो।
मम्मी चाबी रख दो।
एंड ओके सो ये मुझे ना क्लाइमेट uh, मैं कार पहले स्टार्ट कर लेता हूँ।
चाबी रख दो।
तो ये कार अभी पहले स्टार्ट कर लेते हैं, तब मैं आपको दिखाता हूँ। इस वजह से नहीं दिखा रहा है यहाँ पे।
चाबी
तो अब ये ऑटो पे ही कार को स्टार्ट करने के लिए बोल रहा है।
चाबी रख दो।
तो 23 पे सेट कर लेते हैं, हवा थोड़ी सी कम कर लेते हैं, क्योंकि फिर दिक्कत होती है ज़्यादा। अब देखो मैं आपको कलर्स दिखाता हूँ। यहाँ पे
Mummy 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 mummy.
अगर आप ऑरेंज पे सेट करोगे, फॉर एन एग्जांपल मैं दिखाता हूँ अभी, अब जब आप ऑरेंज सेलेक्ट कर लोगे तो ये पूरे डिस्प्ले का चेंज हो जाएगा और ये आपका यहाँ पे भी चेंज हो जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छा फीचर है यार, बहुत अच्छा। मतलब आप अपने मूड के अकॉर्डिंगली वो चीज़ें चेंज कर सकते हो। देन और भी आपके पास ऑप्शन है, आप येलो पे भी सेट कर सकते हो, तो ये ऐसे चेंज हो जाएगा, डिस्प्ले पे भी चेंज हो जाएगा। देन मैं भी आपको और दिखाता हूँ कलर्स।
चाबी नहीं मिलूँगा मैं।
अगर आप इसको I think yes pink, pink का भी ऑप्शन इसमें मिलता है, तो ये आप करोगे, देन ये पिंक भी सेट हो गया। तो ये एक फीचर ऐसा है जो इस कार में मिलता है और किसी कार में नहीं मिलता। देन अच्छा, मैं यूजुअली इसी पे सेट रखता हूँ इसे, क्योंकि मुझे ब्लू अच्छा लगता है। रीजन बीइंग क्यों अच्छा लगता है, मैं कोशिश करता हूँ आपको दिखाने की। अब जैसे कि मैंने इसकी लाइट्स ऑन की हैं, ये आपको दिख रही होगी, इसमें एम्बिएंट लाइटिंग भी है, ये नीचे भी आपको मिलेगी, फुटवेल्स में भी इसमें एम्बिएंट लाइटिंग है। देखो ब्लू का एक शेड आ रहा है यहाँ पे, को ड्राइवर साइड पे भी फुटवेल्स में इसमें ब्लू एम्बिएंट लाइटिंग मिलेगी। तो एक बहुत अच्छा ना कार में एम्बियंस क्रिएट हो जाता है। तो ये एक चीज़ है। अच्छा, एक चीज़ और, इसमें जो आपको वाइपर्स मिलेंगे, तो ये ऑटो रेन सेंसिंग वाइपर्स हैं। तो ये एक बेस्ट इन सेगमेंट फीचर है जो साढ़े दस लाख में विद ऑटोमेटिक आपको मिलने वाला है। देन आपको ऑटो हेडलैम्प्स का भी यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, तो ये भी एक अच्छा फीचर है। और आपको फॉग लैम्प्स भी इसमें मिलेंगे, तो ये फॉग लैम्प्स का बटन है अगर आप देख पाएंगे। देन उसके बाद एक इसमें जो डीसीटी का ऑप्शन मिलता है वो एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। जब अब आप देख सकते हैं मेरी कार स्टार्ट है। एक सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत अच्छा फीचर है इसमें, जो मुझे पहले नहीं पता था, मैं पहले की वीडियोस में इसलिए आपको नहीं बताया, मैं दिखाता हूँ। अब जैसे मेरी कार जो है वो अभी पार्किंग पे है। अब जब मेरी कार के सारे डोर्स बंद रहेंगे उसके बाद ये कार चलेगी। अब जैसे देखो मैं आपको दिखा देता हूँ, डी पे है, देन ये जो इसका हैंड ब्रेक है ये भी मैंने नीचे कर दिया, ठीक है। और अभी आप देख सकोगे, देखो इस यहाँ पे ना डिस्प्ले पे दिखा देता है, जैसे ये मेरा डोर है ओपन हो गया तो वो ओपन दिखाएगा, है ना। अब मैं आपको एक चीज दिखाता हूँ, कार डी में सेट है, हैंड ब्रेक भी हटा हुआ है, डोर ओपन है जैसे कि आप डिस्प्ले पे देख सकते हो। बंद कर लेता हूँ, देन उसको फिर से ओपन कर लेते हैं। ये आप देखो, अब मैं ब्रेक पेडल से पैर हटा रहा हूँ, आप देख सकते हैं कार चल ही नहीं रही है। तो ये एक बहुत अच्छा फीचर है यार इन टर्म्स ऑफ सेफ्टी। जैसे ही मैंने गेट बंद करा, आप देख सकते हो अब कार अपने आप ऑटोमेटिकली चलने लग गई। तो ये एक फीचर आपको इसमें मिलता है जो बहुत कम Cars में आपको देखने के लिए मिलेगा और सेगमेंट में तो ये है ही नहीं। देन उसके बाद एक अच्छा फीचर और है यार कार में, मैं आपको दिखाता हूँ। अब क्या होता है, मैं पहले एक बार ना अपना एंड्रॉइड ऑटो कनेक्ट कर लेता हूँ इसमें, तब वो मैं चीज़ आपको दिखाता हूँ। वन सेकेंड यार, आप देख सकते हो मेरी कार जो है वो एंड्रॉइड ऑटो को इसमें मैंने कनेक्ट कर दिया है और एक गाना मैंने लगाया हुआ है। तो इसका जो ये सेवन इंच का इंफोटेनमेंट ये आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है ना, तो लोग कहते हैं आपको कुछ भी करना है तो आपको स्क्रीन से स्क्रीन पे नजर जाएगी और आपका जो कंसंट्रेशन है वो ख़राब होगा। इस कार में ऐसा कुछ नहीं होता है, क्योंकि आप मीटर में देख सकते हो आपकी कार में कौन सा गाना चल रहा है, वॉल्यूम अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं। एक बहुत अच्छा फीचर क्या मिलता है इसमें, अब मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पे मैप चला देता हूँ, यहाँ पे कोई भी फॉर एन एग्जाम्पल, चलो ये एक लोकेशन डाल देते हैं इसमें, ठीक है, और ये मैंने स्टार्ट कर दिया।
Head southeast, then turn left.
सो यस डन। अब आप देख सकते हो जैसे जैसे जो जो भी चीज़ें आएंगी, जैसे जैसे हमें रूट चेंज करने होंगे, रोड पे से दूसरी किसी तरफ मुड़ना होगा, ये मुझे मेरे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे भी दिखाता है। तो ये एक बहुत अच्छा फीचर है जो इस कार में मिलता है आपको, जो कि कंपटीशन आपको नहीं देता है। ये भी बहुत अच्छा एक फीचर है, क्योंकि जब आप मेनली हिली एरियाज में जाते हो तो वहाँ पे हेयरपिन बेंड्स होते हैं, आप बार बार उसमें नहीं देखोगे, तो आपके पास डिस्प्ले में सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, आप विद कंसंट्रेशन बहुत इजीली अपनी कार को ड्राइव कर सकते हो। तो ये एक बहुत अच्छा फीचर इस कार में आपको मिलता है। देन इसके अल-, सो इसके अलावा आपको ये जो आप देख रहे होंगे जो बेल्ट्स हैं इसकी, इसके अलावा आप देख रहे होंगे जो इसकी बेल्ट्स हैं ना, ये आपकी एडजस्टेबल बेल्ट्स हैं। आप ऐसे पुल करो, ऐसे कर सकते हो। ये भी बेस्ट इन सेगमेंट है, बहुत सारे ब्रांड्स और बहुत सारे लोग आपको ये नहीं देते हैं। और मेन हाईलाइट है इसका जो सबसे बड़ा फीचर है वो है इसका डीसीटी गियर बॉक्स। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। आप अगर ये इसकी परफॉर्मेंस कैसी है अगर वो देखना चाहते हो तो मेरी आप पुरानी वीडियोस देख सकते हो। मैंने इसे हिली एरियाज में ऐसी ऐसी जगह लेके गया हूँ जहाँ अभी तक कोई भी Altroz DCA गई ही नहीं है। तो आप वो वीडियोस भी प्लीज़ चेकआउट कर सकते हो मेरे चैनल पे आगे। और आपको प्लीज़ यार अगर मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो please like share and subscribe to my channel. और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, क्योंकि बहुत सारे लोगों को आज भी नहीं पता कि इतने सारे फीचर्स इस कार में मिल जाते हैं इन 10.5 लाख रुपीज ओनली। देन उसके बाद बैक साइड में आपको एडजस्टेबल आपको हेडरेस्ट मिलेंगे, देन आपको आर्म रेस्ट भी मिलेगा।
आपको पीछे एसी वेंट्स भी मिलेंगे। तो यार ये कुछ फीचर्स हैं कार में जो कि बहुत अच्छे हैं और कंपटीशन आपको नहीं देता है ये सारे फीचर्स। तो मेरे हिसाब से तो यार ये एक बेस्ट बाय कार है, आप लोगों को जाना चाहिए इसके ऊपर। इससे अच्छा पैकेज कोई भी इस सेगमेंट में नहीं प्रोवाइड करता। देखो यार कितनी सुंदर लगती है कार। तो आप देख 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 पा रहे होंगे कि देखो आप इसकी डी आर एल्स चल रही हैं अभी। सी तो यार बहुत ना माचो लुक देती है। तो यहाँ पे अब बी एम डब्ल्यू आपने देखा होगा तो इसका जो कलर भी है ना वो बी एम डब्ल्यू वाला ब्लू है, और कार वैसे भी बहुत ज़्यादा एरोडायनेमिक है, तो लुक्स वाइज तो यार मतलब बेस्ट है। इससे बेटर ऑप्शन मार्केट में कुछ नहीं है in terms of class, in terms of looks, in terms of practicality. इससे बेटर ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। चलो मैं साथ के साथ आपको बूट भी दिखा देता हूँ, जो कि इस सेगमेंट में सबसे ज़्यादा प्रैक्टिकल बूट है। सी इतना बड़ा आपको बूट मिलेगा और यहाँ पे आपको बूट लैम्प भी मिलेगा। तो आई थिंक अगर on papers this boot is somewhere around 350 litres, that is sufficient for a hatchback car. और आपको यहाँ पे ऊपर हैंडल भी मिल जाएगा, यहाँ हाथ डालो और आराम से बंद करो। और ये नीचे आपको रिक्वेस्ट सेंसर भी मिलता है, तो आप ये बस जस्ट आपको प्रेस करना है और आप कर सकते हो। So that's it guys from my end. आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर लो फॉर ऑल द अपडेट्स, आपको इंस्टा पे भी सारी अपडेट्स मिलेंगी और उसके लिए मैं अपना लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Please go and check my Instagram page as well. And thank you so much, stay safe.